हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Solvin Cold Ds syrup के बारे में। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ये जो Solvin Cold Ds syrup है, क्या इसके यूज हैं, क्या इसके डोज हैं, क्या इसके साइड इफ़ेक्ट हैं, क्या इसकी प्राइस है। साथ ही इस वीडियो में बात करेंगे इसकी क्या Composition है। तो दोस्तों वीडियो को पूरा देखना, तभी आप इस Solvin Cold Ds syrup की संपूर्ण जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। अगर आप वीडियो को मिस कर देंगे तो आप इस सिरप की संपूर्ण जानकारी प्राप्त नहीं कर सकते। साथ ही अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, साथ में बगल में बेल की घंटी है उसे जरूर प्रेस कर दीजिए। तो चलिए दोस्तों देर न करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों ये जो Solvin Cold Ds syrup है ये साठ एम एल में आती है, जो है जो छोटे बच्चों में यूज़ की जाती है। बात कर लेते हैं इसकी क्या Composition है। तो आप देख सकते हैं paracetamol दो सौ पचास M G, phenylephrine hydrochloride पाँच M G, chlorpheniramine maleate two M G syrup इसका साल्ट है, जो Solvin Cold Ds के नाम से आप इसे किसी भी नज़दीकी मेडिकल स्टोर से आसानी से खरीद सकते हैं। बहुत ही बेहतरीन सिरप है दोस्तों। दोस्तों बात कर लेते हैं डॉक्टर इसे किन किन समस्या में यूज करते हैं छोटे बच्चों में। दोस्तों कोई बच्चा है जिसे बार बार सर्दी जुकाम, नाक से पानी आना या आंखों से पानी आना या खांसी की समस्या है, ये बार बार बुखार हो जाता है सर्दी जुकाम की वजह से, तो उस कंडीशन में इस Solvin Cold Ds syrup का यूज डॉक्टर करते हैं। ये सर्दी जुकाम, बंद नाक या आंखों से पानी आ रहा है, नाक से पानी आ रहा है या खांसी की समस्या है या बुखार की समस्या है, तो उस कंडीशन में इस सिरप का यूज किया जाता है। दोस्तों बहुत ही बेहतरीन सिरप है ये। बात करते हैं इसकी कुछ साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो वैसे दोस्तों साइड इफ़ेक्ट दिखता नहीं, फिर भी आपको जानकारी के लिए बता दें, शरीर में लाल चकत्ते होना या शरीर में चक्कर आना या पेट में कोई इन्फेक्शन होना या और कोई समस्या दिखाई दे तो इसका यूज बंद करके तुरंत अपने नज़दीकी डॉक्टर से सलाह लें। दोस्तों बात कर लेते हैं इसके doses के बारे में। दोस्तों इसका डोज जो है डॉक्टर के अकॉर्डिंग यूज़ करें। इस मेडिसिन को यूज़ करने से पहले एक बार अपने नज़दीकी डॉक्टर से सलाह लें, उसके बाद ही आप इसका यूज करेंगे। दोस्तों दोस्तों इस वीडियो में दी जानकारी केवल आपको नॉलेज के लिए है, आपको जानकारी के लिए, इसलिए वीडियो को देखकर दवा का यूज ना करें। यदि करते हैं तो उसके जिम्मेदार आप स्वयं होंगे। इसलिए आप कोई भी मेडिसिन यूज़ कर रहे हैं तो एक बार अपने नज़दीकी डॉक्टर से सलाह ले लें, उसके बाद ही आप उस मेडिसिन का इस्तेमाल करेंगे। दोस्तों इस वीडियो में दी जानकारी अच्छी लगी हो तो चैनल को लिए सब्सक्राइब, साथ ही वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। कोई कमेंट हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करें। दोस्तों चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं अपने नए वीडियो में एक नई जानकारी के साथ।